आप सभी का स्वागत है आज में बनाने जा रहे हूं डोला केक्ट के लिए वैसे तुप मेजरिंग कप चाहिए होता है बड़ आपके विपास जैसे मेरे पास मेजरिंग कप नहीं है तो हम इस थैप कुछ कटोली है आप कैसे भी एक मेजर करने के लिए एक बड़न ले लेना अब इसमें एक टाटोली मेदा लेंगे अब इसमें यह हाफ कप शुगर पॉडर डालेंगे अगर आपके पास शुगर पॉडर एवल नहीं है तो आप थोड़ी चीनी लेके उसको ग्राइंड कर सकते है यसे पॉडर फॉर्म में होना चाहिए अब इसमें टू-3 चमच मिल स्कूल डालेंगे मैं इस पॉडर डालेंगे में जाता है जाता है एक बैकिन रच अभी अभी नहीं कि अदेपस्जला में आपको आप स्कुर्णारं से नहीं है कि आप में आप स्कुर्णार्यन आप आप दो डाल जाप स्कुर्णार और अब इसमें एक चम्मच वनिला है दालेंगे इस फ्लेवर क्यों होना सकते हैं कि मेरी बेटी को वनिला फ्लेव को पसंदे अब इसमें अब इसमें इसमें डालेंगे क्यों हमने इसमें शुगर पादर और बेभी मैं पादर डाल रखा है तो मीठा जादा हो जाएगा इसमें इसमें सिर्थ तीन चम्मच ही डालेंगे अब इसमें हम एक चमर शहट डालेंगे इससे कफी टेस्ट अच्छा आता है हनी डालेंगे आपको इसी भी ब्रैंड का हनी यूज़ कर सकते हैं अब इनको हम मिल्क करने हैं अच्छे पर अब इनको हम मिल्क करने हैं अच्छे पर अब हम इसमें यह मिल्क है आप इसमें हम इसका बैटर बनाएंगे नहीं गाड़ा होना चाहिए और नहीं पतला होना चाहिए थोड़ा थोड़ा करके हम करेंगे इसमें रिबन जैसे बननी चाहिए थे यह बिल्कुल पर्फेक्ट है नहीं बहुत बतला है नहीं गाड़ा है आपको फेट करत भ्यानत नहीं कि इसमें कोई लंस नहीं बनना चाहिए करतेंगे बिल्कुल लो फ्लेम पे गरम हमें के ले रख रहेंगे अभी हम इसे थोड़ा सा बटर करेंगे अब बटर जी या और कुछ भी यूज कर सकते है अब हमें पेटर को आप मेरे पाद ये कलची है आप कोई भी एक लेना उसी से डाला है एक नाप के लिए होता है कि ताकि सारे दोरा के एकको लिक्कुल बनें प्लीज जो अवाजे आ रहे हैं उसे mind मत करें अब इसे थोड़े लो फ्लेम पे इसको पकने देंगे जाथ ये बबल आने लगी ना इसको हम पकने देंगे थोड़े देर करें आप चालो तो इस पे थोड़े देर के रीड ड़ा सकते हैं थोड़े देर तक रीड लड़ा के इसको पकने रहें हैं आपर फ्यू मिनिट्स मत अब की दो तीन मेरे ब्राद हमें से देखेंगे के चिपकता में रहेंगा हो रहे हैं अब हम इसको दीड़े से पकने देंगे अब हम इसको थोड़े देर के पकने देंगे अब हम भी जब से देख लेंगे से इस परफेक्ट अब मिस्स होता है अब हम इसको देखेंगे फ्लेम को हम लोगी रहने देखेंगे आप हाई नहीं करेंगे अब फ्लेम को अब हम ठोड़ा बटर और लाएंगे पे कि अब हम इसे देखेंगे वदेम इस पर देखेंगे इस पर देखेंगे अब हम आपा से बैटे लेंगे इसको मैं फैलानी जूरत नहीं है अपने आपी शेप में फैल जाता है इसे इसको ऐसे चोड़ देने हमें अब हम इसको फैसे दो टीमेंट के लिए पखेंगे अब हम इसको दिखेंगे इसको बलट देंगे अब है जो विताइब तरोड़ दो मैं जहीं है करेंगे अब है बल्सको दोड़ देखेंगे लिए विए जापी है अब बल्सको देखेंगे अब पर्फेट अब हम इस्पी वापस के बटने रहे हैं फ्लेम को हम रोई रहने देंगे तो यह मुझा दूशी को पटने वो यह जबते कि अब रहने से कि अब ने रहे हैं वो यह जाद्यक अब रहे हैं अब एत यह करेंगे यह लुक ए तिस सो इस स्पंजी स्पंजी अब इसे बीच बीच में चेक करते रहेंगे आप हमेशा ध्यान रखना कि और बेटर जो भी आप बगारे उसको टिश्यू पेपर से या किचन टॉबल से इसे वाइप कर रहेंगे इस परफेक्ट इस माइ फर्स वीडियो प्लीव जो भी गलती हो उसे प्लीव इग्णोर करना अब हम वापस इसे बता रहेंगे इस टूबलेशल तूबलेशलेशल जिए आप लिए लिए-खिखट अरे करते माँट से बता रहेंगे आपको इसारी चोक्रेट साथ है सकते हैं अब इस पे छोक्रेट करेंगे मेरे बेटी को बहुत साथ चोक्रेट पसंदे लेकर में तोड़ी जादा लगा लेया हूँ आप जाओ तो कम में लागा और रादा अब में इस पर दूसरा वाला रहते हैं C है नहीं चोक्रत C is my daughter and C enjoying dora cake इसे बहुत पसंद आया है अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लिए like, share and subscribe my channel I hope मेरा वीडियो आपको ये पसंद आया हो अगर पसंद आया तो प्लिए like, share and subscribe my channel Okay, bye bye